हाय दोस्तों, welcome to KB learnings. अपने लोग पढ़ रहे थे Vedic maths और आज हम जानेंगे फाइव से multiplication कैसे करना है Vedic maths में। कोई भी नंबर हो फाइव से multiply करके देखेंगे पाँच सेकंड के अंदर आपका जो आंसर है वो आ जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं फाइव से multiplication. अगर अपने लोग नॉर्मल जो हमारा प्रोसेस है मैथमेटिकल प्रोसेस, उससे अगर अपने लोग इनका जो भी हमारे पास यहाँ पे सम दिए हुए हैं इनका अगर अपने लोग आंसर फाइंड करने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी लेंदी प्रोसेस जाएगा। अपने लोग जानेंगे Vedic maths से कि अपने लोग किस तरीके से यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करके बहुत ही आसानी तरीके से पाँच सेकंड के अंदर अपने लोग आंसर निकाल सकते हैं। हमारे पास स्टेप्स हैं। सबसे पहले अपने लोग हाफ करेंगे, जो भी हमारे पास नंबर दिया होगा उसका हाफ कर लेंगे, उसके बाद उसको multiply कर देंगे टेन से और हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा। आइए इसको करके देखते हैं। ऐसे नहीं समझ में आएगा जब तक अपने लोग प्रैक्टिस नहीं करेंगे। देखते हैं तो हमारे पास नंबर दिया हुआ है सेवेंटी फाइव इंटू फाइव, तो हमारा नंबर क्या हो गया सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव को हाफ करो यानी कि सेवेंटी फाइव डिवाइड बाय टू, तो हमारे पास आंसर आएगा थ्री सेवन पॉइंट फाइव। ये आंसर आएगा हमारे पास। अब अपने लोगों को ये तो था हमारे पास पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या है, अपने लोगों को जो भी नंबर है उसको multiply करना है टेन से, यानी कि three seven point five into ten हमारा आंसर आ चुका है थ्री सेवेंटी फाइव। यही है हमारा आंसर सेवेंटी फाइव इंटू फाइव का आंसर। बहुत आसानी तरीके से अपने लोगों ने कर लिया। देखिए टू डिजिट हो, थ्री डिजिट हो या फिर कितने भी सारे डिजिट हो, हाफ करो, multiply by टेन करो, फाइव से अगर अपने लोग multiply करना चाहते हैं तो वहाँ पे अपना जो आंसर है वो इसी तरीके से आएगा। दो स्टेप है, सबसे पहले हाफ करना है, फिर जो हमारे पास आंसर आएगा जो कि हाफ करने के बाद आया है हमारे पास आंसर, उसको अपने लोग multiply कर देंगे टेन से, तो जो हमारा आंसर है वो आ जाएगा। आइए थोड़ा सही तो अपने लोगों ने टू डिजिट नंबर पे किया, आइए थोड़ा थोड़ा और अपने लोग समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास नंबर दिया हुआ है six nine two multiply by five. हमारे पास नंबर क्या है six nine two, six nine two divide by two करेंगे, हमारे पास आंसर क्या है डिवाइड बाय टू यानी कि हाफ कर दिया अपने लोगों ने नंबर से, हमारे पास आंसर आएगा थ्री फोर सिक्स, ये आंसर आया। अब इसको अपने लोगों को multiply कर देना है टेन से, यानी कि three four six into ten, तो हमारे पास आंसर आएगा थ्री फोर सिक्स जीरो, ये हमारा आंसर है। कितनी आसानी से अपने लोगों ने multiply कर लिया। थोड़ा सा और अपने लोग लेवल इंक्रीज़ करते हैं और अपने लोग अब फोर डिजिट नंबर का सम करके देखते हैं। इसको अपने लोग डायरेक्ट करके देखते हैं। पहला स्टेप क्या है, multiply sorry divide by two यानी कि हाफ कर देंगे। हाफ करके देखते हैं, हमारे पास है यहाँ पे हमारे पास नाइनटीन, तो ये जाएगा नाइन से सेवन एट सिक्स, ये आ गया हमारे पास। अब इसको अपने लोगों को multiply करना है टेन से, नाइन एट सिक्स इंटू टेन, हमारा आंसर आ चुका है नाइन एट सिक्स जीरो।
Multiply टेन से कर दो या फिर जो हमारा आंसर आया है उसको यहाँ पे जीरो लिख दो। अगर पॉइंट में नहीं आ रहा तो डायरेक्ट जीरो लगा दो, कोई दिक्कत नहीं होगी। आइए एक और लेवल इंक्रीज करके देखते हैं। हमारे पास नंबर दिया हुआ है टू नाइन टू थ्री फाइव, ठीक है। इसको डिवाइड करते हैं टू से और अपने लोग multiply करेंगे टेन से। थ्योरेटिकली करके देखते हैं, केवल अपने लोग आंसर लिखेंगे यहाँ पे। टू जाएगा वन बार four six one seven point five, ये आएगा हमारे पास। अब इसको multiply करना है टेन से, तो हमारा आंसर क्या आ चुका होगा one four six one seven five. कितनी आसानी से अपने लोगों ने multiplication करके देख लिया फाइव से। बहुत लेंदी प्रोसेस जाने की ज़रूरत नहीं है। Vedic maths से देखिए, Vedic maths से अपने लोगों को काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं बहुत जल्दी अपने लोग कैलकुलेट कर पाएंगे। हमारा जो आंसर है वो काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट आता है। हो सकता है अगर अपने लोग इस डिजिट को अपने लोग अगर नॉर्मल मैथमेटिकल मेथड से अपने लोग करने की कोशिश करते स्टेप बाय स्टेप, तो आंसर में कुछ दिक्कत हो सकती थी और आंसर आने में भी थोड़ा सा टाइम लगता। हमारे पास कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, आइए उनको देख लेते हैं। हमारे पास काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं और अपना जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही साथ इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि इसका जो आंसर है वो क्या होगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, जहाँ पे अपने लोग एक और नई tricks लाएंगे Vedic Maths के बारे में, और वहाँ पे अपने लोग देखेंगे कि फिफ्टी से अपने लोग कैसे multiplication करके काफ़ी आसानी तरीके से अपने लोग जो आंसर है वो निकाल सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टिल then good bye.